नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि डाक विभाग में आ चुकी है बम्पर भर्ती। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे डाक विभाग की नई भर्ती के बारे में, जो कि 10वीं पास कैंडिडेट्स के लिए सीधी भर्ती है बिना परीक्षा के। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि इस साल 2021 में आपको एक sarkari naukri मिले, वो भी बिना परीक्षा के, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और इस वैकेंसी के लिए आवेदन जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, हम आपको स्टेप बाय स्टेप भर्ती की पूरी जानकारी देंगे। तो सबसे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और रोजाना इसी प्रकार नई भर्तियों की जानकारी के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दें कि डाक विभाग में जो भर्ती निकाली जा रही है इस साल 2021 की नई भर्ती है, जो कि 10वीं पास कैंडिडेट्स के लिए भर्ती निकाली जा रही है। दोस्तों अगर आप केवल 10वीं पास है तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं और नौकरी पा सकते हैं। यहां पर दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि यहां पर आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होने वाली है, क्योंकि यहां पर बिना परीक्षा और बिना इंटरव्यू के बिल्कुल सीधी भर्ती की ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है। वहीं आपको बता दें, इस भर्ती के लिए महिला और पुरुष सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया की जॉब है, लड़के और लड़कियां सभी कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सीधा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं, जहां पर हम आपको आज की इस नई भर्ती की पूरी जानकारी देंगे विस्तार के साथ में। तो दोस्तों हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के लिए गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com. जैसे दोस्तों आप गूगल में सर्च करेंगे Sarkari Today News dot com, आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, हम सीधा हमारी वेबसाइट पर आ चुके हैं और आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं महाराष्ट्र पोस्टल सर्कल में आई ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस की बम्पर भर्ती की। दोस्तों जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, आवेदन ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं और टोटल वैकेंसी 2428 है, यानी कि बम्पर भर्ती है साल 2021 की पोस्ट ऑफिस की तरफ से। वहीं सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी, ना ही कोई आपका इंटरव्यू होगा, केवल मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। और वहीं सैलरी आपको 10,000 से 14,500 रुपए पर मंथ मिलेगी और एज लिमिट जो है 18 से 40 साल है। आयु सीमा में छूट भी है रिजर्व कैंडिडेट्स को। और दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन फीस जो है अदर्स के लिए 100 रुपए है और रिजर्व कैंडिडेट्स के लिए, फीमेल के लिए और पीएच के लिए बिल्कुल फ्री है। और पेमेंट जो है आप ऑनलाइन कर सकते हैं किसी भी माध्यम से। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जैसा कि दोस्तों मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि यहाँ पर 10वीं पास कैंडिडेट्स के लिए भर्ती है, तो अगर आप 10वीं पास है तो आवेदन जरूर कीजिएगा। इसके आवेदन की जो लास्ट डेट है 10 जून हो चुकी है, बढ़ा दी गई है, तो 10 जून से पहले अप्लाई कर लीजिए। आवेदन करने का लिंक रहा नोटिफिकेशन के साथ में। तो जैसा कि आप देखते हैं महाराष्ट्र सर्कल, सर्कल की तरफ से जो लास्ट डेट बढ़ा दी गई है 10 जून कर दी गई है, ठीक है। इसके आवेदन चल रहे हैं, ये रहा ऑनलाइन फॉर्म, आज ही भर दीजिए। कोई भी सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।